बाजार पे नज़र डाल लेते हैं। हर दिन हम आपके लिए कमोडिटी मार्केट की बारीक बातों को आसान भाषा में लेकर आते हैं और इसे लेकर मौजूद हैं हमारे सहयोगी Vishwa Mohan. Vishwa Mohan, very good morning. बताइए आज क्या है ABCD की पाठशाला में?
आज बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है Commodity Ki ABCD में। आज हम बात करने वाले हैं Commodity Ki ABCD में गोल्ड और सिल्वर रेशियो की। गोल्ड और सिल्वर रेशियो होता क्या है? एक औंस गोल्ड में आपको कितना औंस चांदी मिल जाएगा, यही गोल्ड और सिल्वर रेशियो दर्शाता है। ये तो बात होगी इंटरनेशनल मार्केट के लिहाज से। अगर घरेलू बाजार में देखें तो 10 ग्राम सोने का भाव अभी आज के हिसाब से देखें तो इक्यावन हज़ार पाँच सौ के आसपास है। 10 ग्राम चांदी का भाव अगर कैलकुलेट करें तो पचपन हज़ार के आसपास चांदी चल रही है एक किलो का भाव, तो 10 ग्राम चांदी का भाव हो गया पाँच सौ पचपन रुपये। सीधा चांदी के भाव से गोल्ड के भाव को डिवाइड कर दीजिए, वही आपका रेशियो हो गया। अगर रेशियो ऊपर की तरफ जा रहा है तो समझिए कि चांदी सस्ती हो रही है, चांदी का वैल्यूएशन, और गोल्ड महंगा हो रहा है। वहीं अगर औसत भाव आप देखें पिछले एक दशक का तो 50 से 60 के बीच में वाजिब औसत माना जाता है। अगर 80 के ऊपर है तो समझिए चांदी सस्ती हो रही है, वैल्यूएशन के लिहाज से आपको, आपके लिए खरीदने का मौका आ रहा है। ऐसा ये नहीं है कि आज ये Gold Silver Ratio चल रहा है, सदियों से चला आ रहा है, पिछले कई सालों से। अगर पिछले 100 सालों का इतिहास देखो तो 2020 में पहली बार कोरोना के समय में मार्च अप्रैल के महीने में 120 तक चला गया था Gold Silver Ratio. उसके बाद उसके 3 से 4 महीने में चांदी का भाव 2 गुना से भी ज़्यादा बढ़ गया था, तो एक अच्छा मौका था। वहीं जब नीचे की तरफ आया तो चांदी में गिरावट भी आई, यानी नीचे के समय में चांदी महंगा लगने लगता है। तो इसका फायदा क्या है, फायदा कैसे आपको उठाना चाहिए? तो अगर आप ट्रेडर है या निवेशक है, ट्रेडर है तो आपको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड करना चाहिए, लॉन्ग पोजीशन बना ले आगे के महीने में। ये नहीं कि अचानक से कुछ बदल जाएगा और अगर Gold Silver Ratio बहुत ज़्यादा है तो अचानक से चांदी में तेज़ी आ जाएगी, लेकिन अब धीरे धीरे इसमें तेज़ी आई तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में लॉन्ग पोजीशन बनाए या कॉल ऑप्शन के जरिए ट्रेड करें। और जो लंबी अवधि के निवेशक है उनके लिए एक बढ़िया इंडिकेटर है, इंडिकेटर के तौर पर आप इसका इस्तेमाल करें। और क्योंकि चांदी का एक तरफ इंपोर्ट बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियल डिमांड बढ़ने वाली है, उसका फायदा डेफिनेटली यहाँ पर चांदी को मिलेगा। और जिस तरह के लेवल है, फिलहाल लेवल 93 के आसपास है, तो इसका फायदा आप उठा सकते हैं Gold Silver Ratio का, और एक ट्रेडिंग टूल के तौर पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट टूल के तौर पर। जी।
ओके, काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक। धन्यवाद विश्व मोहन हमारे साथ जुड़ने के लिए और Commodity Ki ABCD में बताने के लिए कि Gold Silver Ratio क्या, क्या होता है और उसका उपयोग आप ट्रेडिंग और साथ ही लंबे समय के लिए अपनी स्ट्रैटेजी बनाने के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।